આપ જોઈ રહ્યા છો Spark Todaynews. હું છું આપની સાથે માનસી રોહિત. ગોપીનાથજી હોન્ડા ખાતે ન્યૂ કાર લોન્ચિંગ કાર્યક્રમ યોજાયો. મકરપુરા રોડ પર આવેલ ગોપીનાથજી હોન્ડા ખાતે યોજાયેલ લોન્ચિંગ કાર્યક્રમમાં નવી કારનું મોડલ લોન્ચ કરવામાં આવ્યું. હોન્ડા એલિવેટના નામે આ કારને લોન્ચ કરવામાં આવી હતી અને આ પ્રસંગે મુખ્ય અતિથિ તરીકે Vadodara પોલીસ કમિશનર અનુપમસિંહ ગેહલોત ઉપસ્થિત રહ્યા.
भारतीय संस्कृति की ये वो गरिमा है कि हम दीप से दीप जला। Anupam Singh, hello sir. I know him, we all know him since Himanshu sir, Anand sir and Mayur sir to come forward. And we are going to do a preview unveil for the very exclusive Anupam sir and all the dignitaries जो अपना
શહેર અને આજુબાજુના જો વિસ્તાર છે એના સેવા કરવા માટે.
Has already came through with his Honda Elevate.
Sir, आज जो हमारे यहाँ पे जो कार्यक्रम है वो हमारी होंडा की मोस्ट अवेटेड प्रोडक्ट जो थी एसयूवी मॉडल, उसका आज एक्सक्लूसिव प्रीव्यू का लॉन्च है, जिसका नाम है होंडा एलिवेट, जो फर्स्ट टाइम इन इंडिया बन रही है, यानी मेक इन इंडिया है, फॉर इंडिया है एंड फॉर the world है। यानी ये जो गाड़ी है वो यहाँ पे बनेगी, ऑल ओवर वर्ल्ड में इसका एक्सपोर्ट होगा।
मुख्य अतिथि के तौर पे कौन कौन आ रहा है?
मौके के तौर पे आज हमारे यहाँ पे हमारे चीफ गेस्ट हमारे Vadodara के पुलिस कमिश्नर श्री अशोक गहलोत सर आ रहे हैं, अनुपम गहलोत सर आ रहे हैं।
स्पार्क टुडे की जनता को बताना चाहेंगे कि इस गाड़ी के अंदर क्या खासियत है?
ये गाड़ी की खासियत ये है कि ये सबसे ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस है। ये सेगमेंट की अगर बात करें तो ये जो सेगमेंट है मोर देन 4 मीटर वाला सेगमेंट है, यानी सेल्टोस, क्रेटा, टाइगुन, कुशक, ये सबसे हाईएस्ट ग्राउंड क्लियरेंस है। इसमें 220 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया हुआ है। इसके अंदर आपको सबसे हाईएस्ट बूट स्पेस है, 458 लीटर की बूट स्पेस दी गई है। एंड ये जो गाड़ी है वो दो इंजन में आने वाली है, 1.5 litre manual transmission and 1.5 litre CVT transmission, जो सबसे एडवांस ट्रांसमिशन है।
डीजल है, पेट्रोल है, बैटरी है?
सर, ये पेट्रोल में आएगी, जैसे कि as per the government guidelines अभी सभी गाड़ियाँ जो है वो पेट्रोल में कन्वर्ट हो रही है, तो ये जो गाड़ी है अभी पेट्रोल में आने वाली है और आफ्टर the 1 year ये फुल ईवी में आएगी, जो कंपनी स्टेप बाय स्टेप उसका लॉन्च के हिसाब से बता दी जाएगी।
प्राइस?
इसका जो प्राइस है वो फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में डिक्लेयर करेगी कंपनी, बट टेंटेटिवली इसका जो प्राइस रेंज रहेगा वो 11 लाख से 16 लाख एक्स शोरूम प्राइस हमको मिलेगा आपको कस्टमर के लिए।
आपका परिचय? आप।
मेरा नाम पंकज दर्शन पंचोली है, मैं यहाँ पे एज अ सेल्स हेड हूँ।